नमस्कार सत्य यात्रा न्यूज में आप सभी का स्वागत है उम्र करीब 28 वर्ष का शव होने की सूचना प्राप्त हुई सूचना पर पुलिस के उच्चा धिकारी गण, थाना कोस कट्रा पुलिस, फोरेंसिक व डॉग स्कॉड टीम द्वारा मौके पर पहुँच कर घटना स्थल का निरीक्षन किया गया ट्रक मालिक द्वारा बताया गया कि मृतक ट्रक का ड्राइवर है, जिसे 04 दिन पहले ही काम पर रखा गया था तथा ट्रक के परिचालक को भी 15 दिन पहले ही नौकरी पर रखा गया था, जो ट्रक परिचालक घटना के बाद से ही फरार चल रहा है पुलिस अधीकशक मीरजापुर द्वारा फरार परिचालक की अथाशीग्र गिरफतारी हेतू टीमों को लगाया गया है पुलिस द्वारा मृतक का मोबाइल फोन वन नगत धन राशि भी बरामत कर ली गई है थाना कोज कट्रा पुलिस द्वारा मृतक के शव को कबजे में लेकर नियमानुसार आवश्यक वैधानिक कारेवाही की जा रही है मौके पर शान्ती एवं कानून व्यवस्था सामान्य है सत्य यात्रा न्यूज से आशूतोष शर्मा की खास खबर धन्यावाद यह व्यक्ति जो मृतक है इस ट्रक का ड्राइवर है और इसे चार दिन पहले ही मालिक ने ड्यूपी पर लगाया था इसके अलावा इसमें एक और व्यक्ति ट्रक का खला सी था वो भी 15 दिन से पिछले यहां पर नौकरी पर आ रहा था और वो जो है यहां जबसे यह गटना को इसको खलासी को ड्यूटी पर रखा उसके बारे में से कोई जयनकारी नहीं है तमाम चीजें हैं मृतक का फोन भी हम लोग को मिल गया है उसके पास जो कुछ कैस था वो भी इंटैक्ट है तो इसलिए जो घटना है वो रैंडम स्कॉंटेनियस घटना किसी बात को लेकर ज पूरी तरह से घटना का नावरण किया है और त्रक भी भी आड़ी ओपना है क्या देख रहा है तो यहां पर ट्रक में यहां पर बालू लदा हुआ है जो कि गया से लोग बालू लेकर आ रहे थे यहां दोनों लोगों मालिक की बात भी हुए ड्राइवर से रात में और वह हुआ हुआ है, तर शाह हुआ है तर रहे ёл Maetlin